आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला है कि ये एक quadratic equation है और हमें alpha की वैल्यू वो बतानी है जिससे इसके बोथ roots जो हैं ना वो इक्वल इन मैग्नीट्यूड हैं बट अपोजिट इन साइन। ठीक है, इसका मतलब देखो, अगर कोई एक quadratic equation होता है a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है, तो अगर मैं बी को जीरो कर दूं तो देखो क्या आएगा, a x square plus c equal to zero. ठीक है, तो यहाँ से अल्फ ए एक्स स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं क्या, माइनस सी बाई ए। ठीक है, तो अगर ये ये माइनस सी बाई ए ये अगर पॉजिटिव होगा तो x की दो वैल्यू आएंगी और वो भी क्या होंगी, c by under root c by a, ये minus under root c by a, ये दोनों इक्वल इन मैग्नीट्यूड और अपोजिट इन साइन होगा कि नहीं होगा ना। इसका मतलब हमें क्या करना है कि b की वैल्यू क्या करनी है, जीरो करनी है अपने quadratic equation में। ठीक है, चलो कर देते हैं। तो देखो हमारा quadratic equation गिवन था four x square minus four alpha minus two x plus alpha minus two is equal to zero. तो यहाँ पर हमें क्या करना है, b को क्या करना है, जीरो करना है। ठीक है, b को जीरो करना है, तो b को जीरो करो तो देखो क्या आएगा, यहाँ इसको जीरो करना है मतलब minus four alpha minus two ये होगा जीरो, मतलब alpha is equal to क्या होगा, टू होगा। ठीक है, और साथ ही साथ और साथ ही साथ क्या करना है, देखो ये तभी पॉसिबल है जब हमारा सी बाई ए ये माइनस सी बाई ए ये पॉजिटिव होना चाहिए। ठीक है, मतलब माइनस सी बाई ए ये पॉजिटिव होना चाहिए। तो देखो, तो सी अपना क्या है, माइनस सी कितना है, alpha minus two divided by a अपना फोर है और ये ग्रेटर देन जीरो। इसका मतलब और alpha माइनस टू हो जाएगा क्या, लेस देन जीरो, माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, साइन रिवर्स हो जाएगा, मतलब alpha लेस देन टू हो जाएगा। ठीक है, तो देखो हमें इस इक्वेशन को मतलब जो हमारा कंडीशन जो दिया है उसको सेटिस्फाई करने के लिए ये भी ये भी वैलिड होना चाहिए और ये भी वैलिड होना चाहिए, मतलब दोनों सेटिस्फाइड करना चाहिए। ये लेकिन बोल रहा है कि दो से छोटा होना चाहिए, ये दो के बराबर नहीं बोल रहा है, दो से छोटा होना चाहिए, और ये बोल रहा है कि दो ही होना चाहिए, तो दोनों में कंट्राडिक्टरी है ना, मतलब दोनों एक दूसरे एक साथ सेटिस्फाई नहीं कर सकते। इसका मतलब alpha की कोई वैल्यू ही नहीं है जो इस इसको सेटिस्फाई करे। ठीक है, तो ये हमारा हो गया क्या आंसर। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने Doubts 8400400400 पर।